हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और आज इस क्लास में 10 अगस्त ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को हमने शामिल किया है। ये सभी प्रश्न हमारे पास भेजे हैं भूपेंद्र कुमार कन्नौज से, रवि यादव प्रतापगढ़ से, संजीव कुमार गुप्ता और अंकुश कुमार उन्नाव से। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने हमें प्रश्न भेजे हैं। और आप लोग भी जब भी आपका एग्जाम हो अपने प्रश्न हमें अवश्य भेजें ताकि हम उन प्रश्नों को अपनी क्लास में डिस्कस कर पाएँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं। बट इस क्लास को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बता दें, अगर आप ट्रिपल सी एग्जाम के लिए ऑनलाइन मॉक टेस्ट देना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट www.cccwifistudy.com पर विजिट करें। यहां पर आपको ढेर सारे ऑनलाइन मॉक टेस्ट हिंदी और इंग्लिश में मिल जाएंगे, जहां से आप बारी बारी से कर सकते हैं। जैसे ही आप इस वेबसाइट पर आते हैं, इसके आप यहां पर देखेंगे मेनू बार में कुछ ऑप्शन आपको दिखते हैं, जैसे कि मॉक टेस्ट का एक सेक्शन है और यहाँ पर जैसे ही आप अपना माउस ओवर करेंगे तो मॉडल पेपर आपको दिखाई देंगे। यहाँ पर मॉक टेस्ट हिंदी में आपको दिखाई देंगे, यहाँ पर इंग्लिश में, यहाँ पर चैप्टर वाइज और यहाँ पर 50 क्वेश्चन की जो टेस्ट सीरीज है वो भी हमने यहाँ पर शामिल कर दी है। इसके बाद में यहाँ पर ट्रिपल सी का स्टडी मटेरियल शामिल किया गया जिसमें आप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ सकते हैं, प्रीवियस पेपर पढ़ सकते हैं, कंप्यूटर एब्रीविएशंस हैं, ई नोट्स एंड पीडीएफ हैं और शॉर्टकट की भी आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। अब मान लीजिए आपको ट्रिपल सी का प्रीवियस पेपर पढ़ना है तो आप यहाँ से क्लिक करेंगे या फिर थोड़ा सा नीचे आएंगे और यहाँ पर भी कई सारे ऑप्शन आपको दिखाई देते हैं, तो आपको यहाँ प्रीवियस पेपर पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा और जहाँ से आप सभी प्रीवियस पेपर पढ़ सकते हैं। बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि सर हमें ओल्ड पेपर कहाँ मिलेंगे, तो आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। सारे मिलेंगे। देखो यहाँ पर अभी जो आपके अगस्त में हुए वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद में जुलाई के दिखाई दे रहे हैं, अप्रैल के हैं, मार्च के हैं, है ना। ये सारे मॉडल पेपर आपको यहाँ पर जो आपके प्रीवियस पेपर हैं वो दिए गए हैं। बट क्या होता है, कई सारे बच्चे कहते हैं सर प्रीवियस पेपर में तो पूरा पेपर मतलब 100 क्वेश्चन का होता है, बट आपने यहाँ पर कम क्वेश्चन कैसे शामिल किए हैं। तो आपको बता दें आपका जो एग्जाम होता है वो ऑनलाइन मोड में होता है, ऑफलाइन नहीं होता है, जो जिसका पेपर बच्चों को नहीं मिलता है। बट जो बच्चों को याद रहते हैं क्वेश्चन वो हमारे पास शेयर कर देते हैं, भेज देते हैं और हम उन्हीं प्रश्नों को यहाँ पर शामिल कर देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मान लिया कि हमें 8 अगस्त का प्रीवियस पेपर पढ़ना है और डाउनलोड भी करना है, तो हमें यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा और जहाँ से आप ये सारे क्वेश्चन बहुत ही आसानी से पढ़ सकते हैं। अगर आपको डाउनलोड करना है तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे नीचे आना होगा और यहाँ पर डाउनलोड का बटन दिया गया है, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा और आप चाहें तो यहाँ से वीडियो लेक्चर भी देख सकते हैं। तो जैसे ही आप डाउनलोड के बटन पर क्लिक करते हैं आपके सामने एक पीडीएफ ओपन हो जाएगा, जिसे आप बहुत ही आसानी के साथ अपने मोबाइल फ़ोन में बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे पीडीएफ यहाँ पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट भी मिल जाएंगे जिन्हें आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही ये ओपन हो जाएगा तो आपको इस प्रकार से दिखाई देगा और ये सारे के सारे क्वेश्चन जो कि प्रीवियस पेपर में पूछे गए हैं उन्हें आप यहाँ पर इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस इस प्रकार से आपको सारे पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड कर लेने हैं। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। और आपको बता दें क्लास रेगुलर 8:30 बजे होती है, तो सभी बच्चों को 8:30 पर क्लास के लिए तैयार रहना है। ठीक है, तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन आपको बताना है, यहाँ पर पूछा गया है क्यूआर कोड कब निर्मित किया गया है।
ये आपको बताना है। क्यूआर कोड कब निर्मित किया गया? हमने कई बार अपनी क्लास में आप सभी को बताया है क्यूआर कोड कब बनाया गया था। तो उन्नीस सौ चौरानवे में बनाया गया था, आपको ध्यान रखना है, एक बार फिर बता देता हूँ, उन्नीस सौ चौरानवे में क्यूआर कोड को डेवलप किया गया है। क्यूआर का मतलब होता है क्विक रिस्पांस कोड, इसका मतलब क्विक रिस्पांस कोड होता है। और बनाया किसने, तो ध्यान रखना है डेंसो वेब, ठीक है, डेंसो वेब के द्वारा इसको डेवलप किया गया है क्यूआर कोड को, ठीक है। 1994 में इसे डेवलप किया गया है और इसका मतलब होता है क्विक रिस्पॉन्स कोड, ठीक है, क्विक रिस्पांस कोड। क्वेश्चन देखिएगा, किस शॉर्टकट की से फॉन्ट साइज को बढ़ा सकते हैं? आप कौन सी की दबा करके फॉन्ट के साइज को इंक्रीज कर सकते हैं? मतलब आपने कुछ भी लिखा है, अगर आप उसका साइज को इंक्रीज करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आपको कंट्रोल के साथ में क्या करना है, क्लोज वाला ब्रैकेट इस्तेमाल करना होगा और इससे आप अपने फॉन्ट का साइज इंक्रीज कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पर लिखा है ट्रिपल सी, और जैसे ही हमने यहाँ पर ट्रिपल सी लिखा, अब हमें इसका साइज को इंक्रीज करना है तो हमें पहले सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे ही हम सेलेक्ट करते हैं उसके बाद में क्या करना होगा, कंट्रोल के साथ में हमें ये वाला बटन को प्रेस करना होगा। और जैसे ही हम प्रेस करते हैं तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर साइज हमारा इंक्रीज हो गया है। और हमें अगर इस साइज को डिक्रीज करना है तो फिर से हमें यहाँ पर ओपन वाला ब्रैकेट को इस्तेमाल करना होगा। यानी कि आप यहाँ पर बोल सकते हैं कि अगर हमें साइज को बढ़ाना है तो कंट्रोल के साथ में आप इस क्लोज ब्रैकेट को इस्तेमाल करेंगे, और अगर साइज कम करना है तो कंट्रोल के साथ में आप इस ओपन ब्रैकेट का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो आई होप आपकी ये समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कहता है, सभी स्लाइड को एक साथ कैसे देखा जा सकता है। आप सभी स्लाइड, जितनी भी स्लाइड आपने अपने बनाई है प्रेजेंटेशन में, आप उनको एक साथ व्यू करना चाहते हैं, क्या करना पड़ेगा आपको? क्या आप नॉर्मल व्यू में ऐसा कर सकते हैं, या स्लाइड शो व्यू में आप ऐसा कर सकते हैं, या स्लाइड सॉर्टर व्यू में आप ऐसा कर सकते हैं? कैसे आप उनको एक साथ देख सकते हैं? काफ़ी अच्छा प्रश्न है, लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस से पूछा गया एक क्वेश्चन है, तो सभी बच्चों को जवाब करना है, इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा स्लाइड सॉर्टर। जिन बच्चों ने स्लाइड सॉर्टर सेलेक्ट किया है उन सभी का बिल्कुल राइट आंसर है, तो स्लाइड सॉर्टर यहाँ पर हो जाएगा। चलिए हम यहाँ पर भी आपको एक बार विद प्रैक्टिकल समझा देते हैं ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। देखो अभी हम लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में आ चुके हैं और यहाँ पर हमारे सामने एक स्लाइड हमें दिखाई देती है, ठीक है। अब हम इस स्लाइड को क्या कर सकते हैं, डुप्लीकेट कर सकते हैं, मीन्स एक और हम बना सकते हैं। तो हमने चलो यहाँ पर कुछ लिख दिया है, ट्रिपल सी वाईफाई स्टडी हमने यहाँ पर टाइप कर दिया है। ये हमारी स्लाइड वन है और हमने क्या करना है, एक और स्लाइड लेनी है, तो हमें कंट्रोल एम दबा देना होगा ताकि हमारी स्लाइड एक और इंसर्ट हो जाए, ठीक है। तो कंट्रोल एम से हमने एक स्लाइड को और ले लिया है, एक और स्लाइड लेते हैं तो हमने यहाँ पर टोटल तीन स्लाइड को इंसर्ट करा दिया है। अब आप देख पा रहे हैं यहाँ पर तीन स्लाइड आपको दिखाई दे रही हैं, ठीक है। अब हमें एक ही पेज में सारी स्लाइड को देखना है। अभी देखो हमारे सामने केवल ये स्लाइड दिखाई दे रही है तीन नंबर की। अब दो पर क्लिक करते हैं तो दूसरी वाली दिखाई देती है, वन पर क्लिक करते हैं तो पहली वाली दिखाई देती है। पर सभी देखना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, व्यू मेनू में जाना पड़ेगा।
तो हम यहाँ से व्यू मेनू में आ जाएँगे और व्यू मेनू में आने के बाद में यहाँ पर आप देखेंगे तो स्लाइड सॉर्टर का एक ऑप्शन आपको दिखेगा। इस स्लाइड सॉर्टर पर हमें क्लिक करना होता है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखो एक ही पेज में सारी स्लाइड आपको नजर आ रही हैं, मतलब slide number one, slide number two और स्लाइड नंबर थ्री, ये तीन स्लाइड है हमारी जो कि एक ही पेज में आपको दिखाई जा रही हैं। तो आपके समझ में आ गया होगा कि हमें व्यू मेनू में ये ऑप्शन मिलता है और कौन सा ऑप्शन होता है, स्लाइड सॉर्टर होता है। स्लाइड सॉर्टर से हम एक ही पेज में सारी स्लाइड्स को देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर सबसे पहला है नॉर्मल। नॉर्मल में क्या होगा, हमारा जो नॉर्मल स्लाइड होता है यानी कि हमारा एक स्लाइड दिखाई देगा, बाकी आपको दिखाई नहीं देते हैं। ये स्लाइड पेन होता है, इसमें आपको दिखाई देते हैं, ठीक है। तो ये नॉर्मल हो गया। दूसरा आपको व्यू पे जाना है, आउटलाइन होता है। आउटलाइन में एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है कि ऐसा कौन सा इम्प्रेस में व्यू है जिसमें केवल टेक्स्ट ही नजर आता है। अगर आपने कोई इमेज लगाया है कोई आ, तो वो नज़र आपको नहीं आएगा। कोई आपने शेप बनाया है वो नज़र नहीं आएगा आपको, ओनली टेक्स्ट नज़र आएगा। तो ध्यान रखना है केवल टेक्स्ट आपका कहाँ पर नजर आएगा, आउटलाइन व्यू में आएगा, ओनली टेक्स्ट। इसके बाद नोट्स भी होता है, यहाँ पर आप जो स्लाइड बनाते हैं उसके नीचे अगर आप कुछ नोट्स ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। जैसे आपने कोई स्लाइड बनाई और उसके बारे में कुछ आपको दो चार इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखने हैं तो आप उस स्लाइड नोट्स पर लिख सकते हैं उस स्लाइड के बारे में, ओके। तो ये स्लाइड नोट्स होता है यहाँ पर। तो I hope आपके समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, स्लाइड सॉर्टर हो जाएगा। और दूसरा क्वेश्चन याद रखना है, जब कभी पूछें कि कौन से व्यू में केवल आपको टेक्स्ट ही नजर आता है, वहां पर कोई इमेज फिर नजर नहीं आएगा, कोई आपने अगर शेप बनाया है नजर नहीं आएगा, तो वो क्या होता है, फिर आउटलाइन आपका राइट आंसर हो जाएगा। आउटलाइन व्यू में केवल हमें टेक्स्ट ही नजर आएगा, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर देखिए अगला क्या पूछा है। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं मैंने इमेज भी डाल दिया है। आपको व्यू मेनू में जाकर के ही मास्टर नोट्स का, मास्टर स्लाइड का, स्लाइड सॉर्टर का, नोट्स का, आउटलाइन का और नॉर्मल, ये सारे ऑप्शन यहाँ पे मिल जाते हैं। आगे देखिएगा यहाँ पे पूछा है बिटकॉइन के संस्थापक कौन है। बिटकॉइन के संस्थापक आपको बताने हैं, इसमें कौन सा करेक्ट आंसर है। तो आपको हमने कई बार ये बताया है और ये देखो आज के एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछा गया था, बाकी आ, शायद कल या परसों के एग्जाम में भी पूछा गया था, बिटकॉइन के संस्थापक कौन है। तो बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी से लेकर कोई ना कोई एक सवाल आ जाता है आपके एग्जाम में, और ये सभी हमने आपको ऑलरेडी बता दिया है। और दूसरा आपको बता दें, जिन बच्चों ने triple C all in one Mahamarathon नहीं देखा है तो आप अवश्य देख लेना, वहां पर काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने कराए हैं जहां से काफ़ी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन बी सतोशी नाकामोटो, ये हैं बिटकॉइन के संस्थापक। क्वेश्चन कहता है DES stands for, means DES का मतलब आपको बताना है, इसका पूरा नाम क्या होता है। डीईएस का फुल फॉर्म क्या होता है, डाटा इनक्रिप्शन स्टैंडर्ड हो जाएगा, फिर ऑप्शन हमारा वी हो जाएगा, डाटा इनक्रिप्शन स्टैंडर्ड हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन देखिएगा, क्या लिंक्डइन में वीडियो कॉल कर सकते हैं? क्या लिंक्डइन में वीडियो कॉल कर सकते हैं? आपका जवाब यहाँ पे क्या होगा, ट्रू है कि फॉल्स?
तो बिल्कुल सही ऑप्शन पहला हो जाएगा, आप लिंक्डइन में भी वीडियो कॉल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, what is called to arrange data in ascending और डिसेंडिंग ऑर्डर। असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में डाटा को अरेंज करना क्या कहलाता है, उसे क्या कहते हैं? सॉर्टिंग, फिल्टर, इंसर्टिंग या डिलीटिंग। तो आपको पता है अगर डाटा को आप अरेंज करते हैं, भले ही आप असेंडिंग में या फिर डिसेंडिंग में करें, तो उसको क्या कहते हैं? सॉर्टिंग कहते हैं। ऑप्शन पहला हो जाएगा, उसे हम सॉर्टिंग के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर एट कहता है which shortcut key is used to insert a comment in LibreOffice Writer. LibreOffice Writer में कमेंट को डालने के लिए आप कौन सी शॉर्टकट की को इस्तेमाल करते हैं, यानी कि किस शॉर्टकट की से हम कमेंट इंसर्ट कर सकते हैं लिब्रे ऑफिस राइटर में। तो हमारा सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन पहला, कंट्रोल अल्ट और सी से हम कमेंट को इंसर्ट करा सकते हैं। कंट्रोल अल्ट और सी, जैसे हम लिब्रे ऑफिस राइटर में आ चुके हैं और हमें अगर यहाँ पर कमेंट को इंसर्ट करना है तो हमें कंट्रोल अल्ट और सी प्रेस कर देना होगा। जैसे ही हमने कंट्रोल अल्ट और सी प्रेस किया है तो आप देख सकते हैं इस वर्ड या इस सेंटेंस पर हम क्या कर सकते हैं, एक कमेंट को इंसर्ट करा सकते हैं। और यहाँ पर इस कमेंट में हम जो भी कमेंट देना चाहते हैं वो यहाँ पर कमेंट लिख सकते हैं। तो हमेशा ध्यान रखना है कमेंट को इंसर्ट करने के शॉर्टकट की होती है कंट्रोल अल्ट और सी। मीन्स हम इस पर्टिकुलर वर्ड या पर्टिकुलर लेटर या पर्टिकुलर सेंटेंस पर एक कमेंट लिख देंगे। इसके बारे में अगर हम कुछ लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। जैसे मान लिया एक एग्जाम्पल हम लेते हैं कि आपसे हमने कहा कि आप हमारे लिए एक पीडीएफ बना दीजिए और आपने उसको टाइप कर दिया एमएस वर्ड में या फिर लिब्रे ऑफिस राइटर में और हमारे पास वो फाइल एमएस वर्ड में ही भेज दी। और जब हमने उसको चेक किया तो मुझे पता चला कि हमें आ, कुछ स्थानों पर कुछ टेक्स्ट को रिप्लेस कराना था, मीन्स वो टेक्स्ट हमें नहीं रखना था, या हम चाहते हैं कि यहाँ पर आप दूसरा टेक्स्ट कर दीजिए, कुछ भी हमें वहाँ पर चेंजेस करवाने हैं आपसे और आप दूर हैं हम दूर हैं, ठीक है। हमने उस फाइल को आपको बाय मेल भेज दिया था, तो जैसे ही आप उसको टाइप करके मेरे पास भेजेंगे हम उसको देखेंगे और देखने के बाद मुझे लगेगा कि यहाँ यहाँ पर मिस्टेक है और यहाँ यहाँ पर ये वाला टेक्स्ट होना चाहिए, ऐसा लिखना चाहिए। तो उस पर्टिकुलर हम लेटर को, उस सेंटेंस को क्या कर सकते हैं, कमेंट इंसर्ट कर सकते हैं। अब जैसे ही हमने यहाँ पर लिख दिया कि भाई आप ट्रिपल सी को यहाँ पर स्मॉल लेटर में लिखेंगे, तो मैंने यहाँ कमेंट में लिख देना है कि आपको ट्रिपल सी जो लिखा है वो स्मॉल लेटर में लिखना है, या जो भी हमें बताना होगा वो हम यहाँ पर वही कमेंट बता सकते हैं और फिर हम इसको आपके साथ शेयर कर सकते हैं, आपके पास भेज सकते हैं। आप जैसे इसको देखेंगे तो कमेंट को देखेंगे और उसको सही कर देंगे, कमेंट को अप्रूव कर देंगे, बस काम हो जाएगा। तो इस प्रकार से इनका इस्तेमाल हम अपनी लाइफ में कर सकते हैं, जब हम वर्क करते हैं तो वहाँ पर कर सकते हैं कमेंट का इस्तेमाल, ठीक है। तो बाकी अभी आपको इतना ध्यान रखना है कि कमेंट कैसे डालते हैं, शॉर्टकट की आपको पता चल गई है। दूसरा, एक और सवाल होता है कि कमेंट को हम किस मेनू में जाकर के डाल सकते हैं लिब्रे ऑफिस राइटर में। तो बस सिंपल सी बात है, जहां पर इंसर्ट करने की बात हो, मैंने पहले ही बताया अधिकांश 99.9% जहां पर भी इंसर्ट करने की बात होती है वहां पर इंसर्ट मेनू का ही इस्तेमाल होता है। तो बस हमें इंसर्ट मेनू में आना होता है और यहाँ पर आप देखेंगे तो कमेंट का भी एक ऑप्शन दिया गया है, कंट्रोल आल्ट सी इसकी शॉर्टकट की भी बताई गई है, है ना। तो यहाँ से हम कमेंट इंसर्ट करा सकते हैं, बहुत ही आसान है। और बाकी ये सारे ऑप्शन आपको पता होने चाहिए। बाकी बहुत ही जल्द हम लिब्रे ऑफिस का भी एक नया बैच स्टार्ट करने वाले हैं, वहाँ पर बहुत ही डिटेल में ये सारे ऑप्शन के बारे में हम आपसे बात करने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको बताना है where is find the command for comment in LibreOffice Writer. देखो जैसे ही मैंने अभी आपको बताया ना, और ऐसा ही क्वेश्चन आज एग्जाम में पूछा भी गया था। क्वेश्चन नाइन में क्या पूछा है, where is find the command for comment in LibreOffice Writer. LibreOffice Writer में जो कमेंट की कमांड होती है ना, वो कहाँ पर मिलती है? ऐसा ही हमने अभी बताया आपको, इंसर्ट में मिलती है, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं, आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा इंसर्ट। अब पूछा है the first page of website is known. Website का जो पहला पेज होता है ना, उसे आप किस नाम से जानते हैं? आप किसी वेबसाइट पर विजिट करते हैं और जब विजिट करते हैं तो फर्स्ट पेज आपको दिखाई देता है, उस पेज को क्या बोलते हैं? फर्स्ट पेज बोलते हैं, लास्ट पेज बोलते हैं, होम पेज बोलते हैं। तो देखो लास्ट पेज तो हो ही नहीं सकता है क्योंकि पहला पेज पूछा जा रहा है और फर्स्ट पेज तो यहाँ पर आ ही गया है, इसका मतलब कुछ और होगा, और का मतलब फिर सी हो जाएगा, होम पेज होगा, ठीक है। तो फर्स्ट पेज को किस नाम से जानते हैं ये तो पूछ ही रहे हैं, तो फर्स्ट पेज भी आप हटा दो और लास्ट पेज हो नहीं सकता है, फिर होम पेज हो जाएगा। और दूसरा आपको ये भी ध्यान रखना है कि भाई जब किसी वेबसाइट पर हम जाते हैं जो पहला पेज मिलता है वो उस वेबसाइट का होम पेज होता है, मतलब इसी पेज पर अब सारे लिंक आपको मिल जाएंगे, जितने भी पेजेस हैं वहां पर जाने का रास्ता इसी पेज पर होता है। जैसे एग्जांपल हम आपको लाइव दिखा देते हैं, जैसे आप हमारी ही वेबसाइट पर आए हैं, अभी हमारी वेबसाइट का ये होम पेज है, होम पेज है। अब इस होम पेज पर बहुत सारे हमने लिंक दे दिए हैं, जैसे अगर आपको ट्रिपल सी पीडीएफ लेना है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो एक रास्ता हो गया पीडीएफ तक जाने के लिए। ट्रिपल सी एमसीक्यूज पर आप यहाँ से जाएंगे, प्रीवियस पेपर पर आप यहाँ से जाएंगे, तो आपको केवल वेबसाइट का एड्रेस ही तो याद करना पड़ेगा, triple C wifi dot com केवल। अब हम ऐसा थोड़ी कि हम आपको पीडीएफ जहां पर देते हैं उसका भी अलग से आपको एड्रेस बता दें, या फिर शॉर्टकट की जहां पर दी उसका अलग से एड्रेस बता दिया, तो इतने एड्रेस तो आप याद भी नहीं कर पाओगे। तो एक वेबसाइट का एक मेन एड्रेस होता है, एक मेन रास्ता होता है। तो ये मेन हमारा क्या है, होम पेज है। इस होम पेज पर आने के बाद सारा कुछ आपको यहाँ मिलेगा, बस आपको जहां जाना होगा उसी रास्ते पर जा सकते हैं। आपको अगर शॉर्टकट की पढ़नी है तो बस आपको यहाँ क्लिक कर देना होगा, तो हम यहाँ से आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो जो हमारा पहला पेज होता है उसी को हम होम पेज के नाम से जानते हैं। और बाकी के जो पेज होते हैं वो सभी के सभी हाइपर लिंक से क्या होते हैं, हाइपर लिंक से सभी के सभी अटैच होते हैं इस होम पेज से, ठीक है।
आपस में लिंक होते हैं। क्वेश्चन कहता है copying file from your computer to another computer on the internet is called file transferring. देखते हैं भाई कौन कौन बच्चे इसका सही जवाब करेंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन बताइएगा। कह रहा है copying file from your computer to another computer on the internet is called file transferring. आपके कंप्यूटर से इंटरनेट पर किसी दूसरे कंप्यूटर पर फाइल को ट्रांसफर करना ही फाइल ट्रांसफरिंग कहलाता है। बताओ, आपके लोकल कंप्यूटर से इंटरनेट पर किसी कंप्यूटर पर फाइल को ट्रांसफर करना क्या कहलाता है? आंसर दीजिएगा, इसमें कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? तो ये हो जाएगा फॉल्स, ऑप्शन बी। उसको हम फाइल ट्रांसफरिंग नहीं कहते हैं, उसको कहते हैं हम फाइल अपलोडिंग। क्या कहते हैं? फाइल अपलोडिंग कहते हैं। अगर आप अपने लोकल कंप्यूटर से इंटरनेट पर किसी कंप्यूटर पर फाइल को अपलोड करना चाहते हैं, इंटरनेट पर कोई कंप्यूटर का मतलब आप समझे क्या होता है? इंटरनेट पर किसी कंप्यूटर का मतलब सर्वर होता है, सर्वर होता है, ठीक है। तो अगर आप अपने कंप्यूटर से इंटरनेट पर किसी कंप्यूटर पर फाइल को ट्रांसफर करते हैं तो उसी को कहते हैं अपलोड करना। जैसे हमारे पास लोकल कंप्यूटर में एक ट्रिपल सी का वीडियो लेक्चर है जो हमें आपको देना है, और हमने क्या किया, उस वीडियो लेक्चर को अपने कंप्यूटर से, जो हमारा पर्सनल कंप्यूटर ना, उस कंप्यूटर पर तो आप देख नहीं पाएंगे, तो हमने अपने कंप्यूटर से क्या किया, यूट्यूब के सर्वर पर उस वीडियो को अपलोड कर दिया। और जैसे ही हमने उस वीडियो को यूट्यूब के सर्वर कंप्यूटर पर ट्रांसफर किया तो क्या होगा, उसको हम अपलोड करना ही तो कहते हैं। भाई हम अपने कंप्यूटर से एक फाइल यूट्यूब के सर्वर कंप्यूटर पर डाल रहे हैं तो उसको क्या कहेंगे, अपलोड करना। और फिर आप इस सर्वर कंप्यूटर से जो भी डेटा होगा या जो वीडियो होगा वो आप देख सकते हैं ऑनलाइन बाय इंटरनेट के माध्यम से, ठीक है। तो इसको अपलोड करना ही कहेंगे। और अगर आपसे ऐसा पूछते हैं कि ऑनलाइन किसी कंप्यूटर से किसी वीडियो को, किसी फाइल को ट्रांसफर करना आपके कंप्यूटर में, आपके पर्सनल कंप्यूटर में क्या कहलाएगा, तो अगर आप किसी सर्वर से या किसी ऑनलाइन कंप्यूटर से आ, किसी भी फाइल को अपने कंप्यूटर में मंगाते हैं उसको हम डाउनलोड करना कहते हैं, है ना, उसको डाउनलोड करना कहते हैं। जैसे एक पीडीएफ हमारी वेबसाइट पर अपलोड है और एक पीडीएफ जो हमारी वेबसाइट पर ऑलरेडी है, इसका मतलब वो हमारी वेबसाइट जो है ना वो किसी ना किसी सर्वर पर ही तो स्टोर है, और उस वेबसाइट पर एक पीडीएफ आपको दिख गया, इसका मतलब वो वो पीडीएफ ही हमारे सर्वर कंप्यूटर पर ही तो है। और इस सर्वर कंप्यूटर से आपने क्या किया, अपना मोबाइल फोन को इंटरनेट से कनेक्ट कर लिया, आप हमारे एड्रेस पर आकर के इस सर्वर पर आ गए और आपने क्या किया, इस फाइल को डाउनलोड किया। तो ये फाइल अब हमारे सर्वर कंप्यूटर पर है, ना कि हमारे कंप्यूटर में है, हमारे लोकल कंप्यूटर में नहीं है। तो यहाँ से ये फाइल आपके मोबाइल में आ जाएगी, इसका मतलब ये फाइल यहाँ से ट्रांसफर तो हुई, बट इसको कहेंगे क्या, तो इसको कहेंगे डाउनलोडिंग। ये फाइल आपने डाउनलोड की है, तो इस इस प्रक्रिया को डाउनलोडिंग कहते हैं। और आपके कंप्यूटर से कोई डाटा जा रहा है अगर ऑनलाइन कंप्यूटर पर, उसको हम अपलोडिंग कहते हैं। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा, ठीक है।
अगला देखो डीईएस का मतलब बताइएगा। डीईएस का मतलब क्या होता है? यहाँ पर यह पूछा है डीईएस डेवलप्ड बाई, ठीक है, आपको फुल फॉर्म भी बता देना है क्योंकि फुल फॉर्म भी काफी इंपॉर्टेंट होता है, और बाकी इसको डेवलप किसने किया है तो ध्यान रखना, इसका मतलब होता है डाटा इंक्रिप्शन स्टैंडर्ड, शायद अभी हमने आपको बताया भी था, डाटा इंक्रिप्शन स्टैंडर्ड होता है और इसको डेवलप किया था आईबीएम ने। किसने? आईबीएम के द्वारा इसको डेवलप किया गया था। अब आईबीएम क्या है? तो इसका मतलब होता है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, ये भी आपको ध्यान रखना है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन इसका पूरा नाम होता है। एक कंपनी है अमेरिका की आईबीएम। जी टू जी क्या है? What is G to जी बताओ। सारे के सारे यूनिक क्वेश्चन हैं जो आज एग्जाम में पूछे गए हैं। आपको पता है बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट होते हैं। और दूसरा ये भी बता दें कि हर स्टूडेंट के पास में अलग क्वेश्चन आते हैं, मतलब हर जगह जहां पर भी आप एग्जाम देते हैं वहां पर अलग अलग क्वेश्चन आपके आपको मिलेंगे। ऐसा नहीं कि सभी का बच्चों का सेम पेपर नहीं आता है, सबके अलग अलग क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो किसी में कुछ आता है, किसी में कुछ आता है, किसी का थोड़ा हार्ड हो जाता है पेपर, किसी का थोड़ा ईजी हो जाता है पेपर, ऐसा भी हो जाता है। तो जी टू जी का मतलब क्या होता है? गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट होता है। ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिएगा, आधार कार्ड में कितने डिजिट होते हैं? आधार कार्ड में कितने डिजिट होते हैं बताओ। आपने देखा होगा आपके पास जो आधार कार्ड होता है उसमें कितने नंबर लिखे होते हैं, तो टोटल नंबर होते हैं बारह, बारह डिजिट होते हैं आपके आधार कार्ड में, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन कहता है आर डी रैम का फुल फॉर्म क्या होता है? What is the full form of R D RAM? अब आपको बताना है आर डी रैम का पूरा नाम क्या हो जाएगा। आर डी रैम का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा बताओ। काफी अच्छा प्रश्न है, देखते हैं कौन कौन बच्चे इसका जवाब करेंगे। आपको रैम का फुल फॉर्म पता है, आपको एस रैम का फुल फॉर्म पता होगा, आपको वी रैम का फुल फॉर्म पता होगा, ठीक है। बट अब बताना है आपको आर डी रैम का फुल फॉर्म। ये आज के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, तो उसको ध्यान रखना है। Rambus dynamic read only memory, Rambus dynamic read only memory होता है, सभी नोट कर लेना। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। हो सकता है आपसे भी आगे पूछा जाए आर डी रैम का फुल फॉर्म। अगला क्वेश्चन देखोगा, निम्न में से ई कॉमर्स कौन सा नहीं है? क्या बताना है? ई कॉमर्स कौन सा नहीं है, मीन्स इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स में कौन सा नहीं आता। आपको पता है ई कॉमर्स में भी अलग अलग मॉडल हैं। मॉडल का मतलब आपने नाम सुना होगा, वी टू वी है कोई, कोई वी टू सी है, कोई सी टू वी है, कोई सी टू सी है, यानी कि बिजनेस टू बिजनेस है, बिजनेस टू कस्टमर है, कस्टमर टू बिजनेस है और कस्टमर टू कस्टमर है। बट इसमें कौन सा मॉडल है ही नहीं, तो यहां पर डी हो जाएगा A to A, A to A A आपका ई कॉमर्स का मॉडल नहीं है, बाकी सभी ई कॉमर्स से संबंधित हैं। लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में अधिकतम जूम 300% होता है, यानी कि मैक्सिमम जूम आप 300% कर सकते हैं।
क्या ऐसा होता है? नहीं होता है, क्योंकि आप मैक्सिमम जूम कितना कर सकते हैं? तीन हज़ार परसेंट कर सकते हैं। तो ये फॉल्स हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट है आपका। मिनिमम की बात करते हैं तो फाइव परसेंट कर सकते हैं, लिब्रे ऑफिस इंप्रेस की बात करें तो। आईएमएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? What is the full form of IMF? आपको बताना है आईएमएफ का पूरा नाम क्या हो जाएगा, बताओ। काफी अच्छा प्रश्न ये भी आपको याद रखना है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड होता है। हालांकि हमने इसको कई बार डिस्कस भी किया है अपनी क्लास में, अगर आप पहले से हमारी क्लास कर रहे हैं तो आपको पता होगा। आईएमएफ का मतलब होता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ठीक है। आगे देखो, V to B stands for, V to B stands for, यानी कि वी टू बी का मतलब क्या होता है? अभी अभी मैंने सारे लिख दिए थे मॉडल आपके सामने, आपको पता होगा। इसका मतलब होता है business to business, option number A हो जाएगा, बिजनेस टू बिजनेस हो जाएगा। देखो इसमें क्या हो, कैसे आप पहचानेंगे? कई बार ऐसा पूछते हैं कि एक आ, मारुति कंपनी ने एमआरएफ कंपनी से टायर खरीदा, तो ये कौन सी आ, मॉडल में आता है? तो यही आपका वी टू बी होता है। बस सिंपल सी बात आपको ध्यान रखना है, जहां पर आपस में दो व्यवसाय आपस में अगर कोई माल का या खरीदारी करते हैं, कोई प्रोडक्ट आपस में खरीदारी करते हैं, तो उसे बी टू बी ही कहा जाता है। जैसे यहाँ पर एक मारुति कंपनी है, ठीक है, जो क्या करता है, मारुति बनाती है, बट उस मारुति में लगने वाला टायर वो एमआरएफ कंपनी से लेती है। कहाँ से लेती है? एमआरएफ कंपनी लेती है, या किसी भी एग्जांपल आप कोई और ले सकते हैं। तो एक मारुति कंपनी है जो कि मारुति बनाती है, बट वो टायर एमआरएफ का इस्तेमाल करती है। आप इस मारुति कंपनी जो कि हम ए नाम से जानते हैं और ये टायर बेचती है जो एमआरएफ कंपनी है, यहाँ से उसको मंगाना पड़ेगा। इसका मतलब ये दोनों तो बिजनेस हैं, ये भी आपका बिजनेस है और ये भी आपका बिजनेस है, तो आपस में ही ये माल को मंगा रहे हैं। इसका मतलब ये बिजनेस टू बिजनेस हो गया, यानी कि माल अभी एंड यूजर तक नहीं पहुंचा, तो इनको कहते हैं बिजनेस टू बिजनेस। बट अगर कोई कंपनी ऐसी है जो माल सीधे कस्टमर को बेचती है, जहां पर कस्टमर है, तो फिर क्या हो जाएगा, ये बिजनेस टू कस्टमर हो जाएगा। जैसे मान लिया आप अमेजॉन की वेबसाइट पर गए और अमेजॉन की वेबसाइट पर जाकर के आपने कोई प्रोडक्ट मंगा लिया, तो वो प्रोडक्ट आपको मिला ना, सीधे कस्टमर को मिला, अमेजॉन से सीधे आपको मिला, आपके घर पे आ जाएगा। तो अमेजॉन तो आपका क्या हो गया, बिजनेस हो गया, और आपने वहां मंगाया तो आप कस्टमर हो गए। तो इसी को कहते हैं V to C, V to C कहते हैं, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। एक चीज और यहाँ पर समझ लो, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है, सी टू बी क्या होता है। सी टू सी तो आपको पता है, सी टू सी क्या होता है, कस्टमर टू कस्टमर होता है। मींस जहां पर कस्टमर टू कस्टमर आपस में ही माल बेच पाए। जैसे आपने नाम सुना होगा ओ एल एक्स का। ओ एल एक्स एक वेबसाइट है जहां पर कोई कस्टमर भी अपना माल बेच सकता है और कोई दूसरा ले सकता है। मतलब आप यहां पर कोई पुराना भी माल बेच सकते हैं, सेल कर सकते हैं। तो आपस में इन्होंने आपस में क्या कर लिया, बाय कर लिया या फिर सेल कर लिया, ठीक है। बट जो आपका सी टू we होता है, इसका मतलब होता है सी टू बी का मतलब कस्टमर टू बिजनेस। जैसे कोई एक यहाँ पर बिजनेस है, कोई एक कंपनी चल रही है, बहुत बड़ी कंपनी है, और इस कंपनी में कुछ मैन्युफैक्चरिंग होती है, कुछ काम यहाँ पर होता है, कुछ बनाया जाता है। तो यहाँ पर बहुत सारे हमारे जो वर्कर हैं वो काम करते हैं इस कंपनी के अंदर, कुछ मैन्युफैक्चरिंग का काम होता है। बट हो सकता है कि कभी ऐसा कई बार होता है कि कुछ वर्क जो होता है ना, वो क्या करते हैं, कुछ लोग यहाँ पर जो अपने घरों में होते हैं या कुछ कस्टमर जिनको हम बोल सकते हैं, वो वर्क करते हैं और वो वर्क करके छोटा मोटा काम करके उस कंपनी में सप्लाई कर देते हैं। जैसे उन्होंने कोई काम किया, यहाँ पर बनाया और वो काम करके वो कंपनी में सप्लाई कर देते हैं और फिर वो कंपनी उस जो उसने वर्क किया है उसको अपनी इस मैन्युफैक्चरिंग में इस्तेमाल करती है और उसके बाद फिर ये कस्टमर को बेचती है। तो ये तो बाद में कस्टमर को लाया, बट इस कंपनी में जो मैन्युफैक्चरिंग हो रही थी उसमें ऐसे छोटे मोटे जो काम थे ना, क्या हुए, वो काम इन लोगों ने किए, जो बाकी के लोग थे वो अपने घरों में थे, इन्होंने काम किए और वहां पर ये सप्लाई करते हैं काम करके, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, फिर ये हो जाएगा सी टू बी, क्योंकि ये कस्टमर था जिसने काम किया और उस कंपनी को माल दे करके आ गया, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हो जाएगा आपका सी टू वी. और फिर ये जो कंपनी है ये अगर माल कस्टमर को बेचती है तो फिर ये वी टू सी हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको ध्यान रखने हैं। चलो आगे देखते हैं, यूएसएसडी का फुल फॉर्म क्या होता है। यूएसएसडी का फुल फॉर्म आपको बताना है। इसका मतलब क्या हो जाएगा, unstructured supplementary service data, option पहला करेक्ट है। और यहां पर आपको बताना है लिब्रे ऑफिस सेल को छुपाया नहीं जा सकता है। लिब्रे ऑफिस में सेल को आप छिपा नहीं सकते, हाइड नहीं कर सकते हैं। लिब्रे ऑफिस में आप सेल को हाइड नहीं कर सकते हैं। तो भाई सिंपल सी बात है, हम सेल को हाइड करा सकते हैं, ये फॉल्स होगा। आप सेल को हाइड भी करा सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो, तो क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही था। I hope आप सभी को क्लास पसंद आई होगी। क्लास अगर अच्छी लगी हो उसको लाइक शेयर अवश्य करें और अगर आपको क्लास पसंद आई है, समझ में आया हो तो कमेंट बॉक्स में भी अवश्य बताएं। और जिनका भी कल एग्जाम है आप सभी को हमारी तरफ से best of luck, all the best. I hope आप सभी का एग्जाम बहुत अच्छा होगा। जो भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में याद रहे आप हमें अवश्य भेजें। प्रश्न आप हमें nine four five double two double nine four three six पर भेज सकते हैं या फिर हमें ईमेल कर सकते हैं। और अगर आपका कोई सवाल है तो निसंकोच आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं या फिर हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। बट जैसे ही हमें समय मिलेगा हम आपको रिप्लाई करेंगे। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही। अब मिलेंगे आपको अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।